एंड इसके अंदर देख सकते हो गाइस कि पूरा का पूरा फाइल जो है आ गया है और ये मेरा जो है windows ten का जो है सक्सेसफुल bootable pendrive बन चुका है। हाय गाइस, स्वागत करता हूं तुम्हारा फिर से एक ब्रांड न्यू वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में तुम जानने वाले हो how to make bootable pendrive Windows ten, यानी windows ten के लिए जो है तुम bootable pendrive कैसे बना सकते हो। इस वीडियो में मैं जो है तुमको लाइव एक पेनड्राइव को जो है bootable pendrive बना के दिखाऊंगा कैसे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले
लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए।
तो आ जाओ इस पूरे प्रोसेस को समझते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो गाइस यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ। अगर तुम Windows seven, Windows eight, Windows ten या फिर Windows eleven के लिए bootable pendrive बनाना चाहते हो तो इसी मेथड को फॉलो करके इजीली तुम जो है बना सकते हो। लेकिन उसके लिए तुम्हारे पास मिनिमम जो है आठ जी बी का एक ब्लैंक जो है पेन ड्राइव होना चाहिए और तुम्हारे पास एक अच्छा खासा इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, ठीक है।
ठीक है, समझ गया।
तो देखो मेरे पास जो है यहाँ पे sandisk का एक ब्लैंक आठ जी बी का पेन ड्राइव है, तुम देख सकते हो। अब इस पेन ड्राइव को जो है तुम अपने laptop या फिर कंप्यूटर में जो है इंसर्ट कर लो। देखो मैंने यहाँ पे इसको इंसर्ट कर लिया है और मेरे डेस्कटॉप पे भी जो है ये शो होने लग गया है, देख सकते हो, है ना, जो कि बिल्कुल ब्लैंक है। तो अब क्या करना है गाइज कि यहाँ पे तुमको दो दो चीज़ें डाउनलोड करनी होंगी इंटरनेट से, ठीक है। सबसे पहले तुम गूगल पे सर्च करो media creation tool Windows ten. जैसे ही तुम इसको यहाँ पे सर्च करोगे गूगल पे तो उसके बाद तुमको वेबसाइट दिखाई देगा। पहला वेबसाइट जहाँ पे लिखा हुआ है download Windows ten disk image I S O file, simply से तुम इसको ओपन कर दो। उसके बाद गाइस देखो ये माइक्रोसॉफ्ट का वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है और कुछ ऐसा इंटरफेस दिख रहा है। तो थोड़ा सा तुम नीचे आओगे तुमको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड टूल now. जैसे ही तुम यहाँ पे क्लिक करोगे तो उसके बाद जो है ये टूल डाउनलोड होने लग जाएगा ऑटोमेटिक और तुम नीचे देख सकते हो कि यहाँ पे डाउनलोडिंग हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद अब क्या करना है गाइस, तुमको यहाँ पे एक और सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा। गूगल पे आ जाओ और यहाँ पे सर्च करो रूफूस सॉफ्टवेयर। जैसे ही तुम रूफूस सॉफ्टवेयर सर्च करोगे तो पहला जो वेबसाइट आ रहा है Rufus create bootable U S B drive the easy way. जैसे तुम इस पर क्लिक करोगे तो देखो हम रूफूस के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं, कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ पे दिख रहा है। और देखो यहाँ पे नीचे में जो है डाउनलोड का एक सेक्शन दिख रहा है, इसके अंदर में इसका एक अलग अलग वर्जन दिख रहा है, ठीक है। तो हमको इसका लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करना है। ऊपर में देखो दिखा है Rufus three point two one जो कि one point three M B का है। तो सिंपली से इस पर क्लिक कर दो गाइज, ये ऑटोमेटिक जो है डाउनलोड हो जाएगा। नीचे देख सकते हो कि यहाँ पे ये डाउनलोड भी हो चुका है, बिल्कुल छोटा सा फाइल है।
अब हमने क्या किया, दोनों सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लिया है, मीडिया क्रिएशन टूल को भी डाउनलोड कर लिया और रूफस को भी डाउनलोड कर लिया। अब हम क्या करते हैं, डाउनलोड वाले अपने फोल्डर में चलते हैं एंड इन दोनों को जो है यहाँ से हटा के किस किसी एक फोल्डर के अंदर रखते हैं, ठीक है, डेस्कटॉप पे लेके चलते हैं। तो देखो डेस्कटॉप पे जो है मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया है और इसका नाम हम रख देते हैं बूटेबल, ठीक है। देखो बूटेबल रख दिया एंड इसके अंदर मैंने इसको पेस्ट कर दिया है। अब क्या करना है, सिंपली से ये जो मीडिया क्रिएशन टूल है इस पर राइट क्लिक करो। जैसे ही तुम इसको राइट क्लिक करोगे उसके बाद एक ऑप्शन आएगा रन एज एडमिनिस्ट्रेशन, सिंपली से इस पर क्लिक कर दो। उसके बाद गाइस थोड़ा सा ये लोडिंग होगा एंड छोटा सा विंडो एक ओपन हो जाएगा जहाँ पे लिखा है getting a few things ready. और गाइस यहाँ पे ये लोडिंग हो, होगा, थोड़ा सा टाइम लेगा तो तुमको वेट करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे दिख रहा है what do you want to do, यानी कि तुम क्या करना चाहते हो, अपग्रेड this PC now या फिर create installation media for another P C. इस pc को अभी अपग्रेड करना चाहते हो या फिर installation मीडिया जो है तुम क्रिएट करना चाहते हो दूसरे कंप्यूटर के लिए। तो मुझे तो क्रिएट करना है तो सेकंड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर दो एंड जो है नेक्स्ट कर दो। उसके बाद गाइस थोड़ा सा लोडिंग होगा एंड यहाँ पे देखो आ रहा है option select language architecture and edition. ये तीन चीज़ तुमको सेटअप करने के लिए कह रहा है। अगर तुमको एज it is रहने देना है तो नीचे में देखो बॉक्स है उसको छोड़ दो ऐसे ही। अगर तुमको इसको चेंज करना है तो इसको अनटिक कर दो एंड यहाँ पे तुम देख लो, अगर तुमको इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स रखना है तो ठीक है, अगर चेंज करना है तो कर सकते हो। नीचे एडिशन में windows ten के लिए है तो windows ten ही रहने दो। एंड नीचे आर्किटेक्चर तुम देख लो कि तुम्हारा थर्टी टू बीट है या फिर सिक्सटी फोर बीट है, तुम्हारा सिस्टम जो है कौन से बीट को सपोर्ट करता है, जो भी करता है उसको यहाँ पे रहने दो एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर दो। अब देखो यहाँ पे choose which media to use, ठीक है, इस ऑप्शन में यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहा है, यूएसबी flash drive और दूसरा है आईएसओ फाइल। यानी कि तुम अपने पेन ड्राइव को यूएसबी flash drive बनाना चाहते हो, अपने पेन ड्राइव को ही विंडोज़ बनाना चाहते हो, या फिर तुमको जो है आईएसओ फाइल के थ्रू जो है इसको बूटेबल पेन ड्राइव बनाना है। तो हमको आईएसओ फाइल के थ्रू बूटेबल बनाना है तो सेकंड वाले पर ऑप्शन पे क्लिक करो एंड नेक्स्ट कर दो। जैसे नेक्स्ट करोगे तो अब ये तुमसे डेस्टिनेशन पूछ रहा है कि इसको कहाँ पे डाउनलोड करना है विंडोज़ installation मीडिया को, ठीक है। तो सिंपली से मैं इसको वही फोल्डर पर रख देता हूँ जो डेस्कटॉप पर मैंने क्रिएट किया था बूटेबल के नाम से, ठीक है। मैंने वहाँ पे सेव कर दिया है और देख सकते हो कि यहाँ पे जो है आ, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और ये जो है डाउनलोड हो रहा है वहाँ पे, ठीक है, देख सकते हो। तो थोड़ा सा हमको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, तो मैं वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा रुकने के बाद ये almost guys four point four five G B का होगा, ठीक है, ऑलमोस्ट साढ़े चार जी बी का, तो टाइम तो लगेगा ही, है ना। तो खैर हम आगे थोड़ा बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसे ये डाउनलोड कंप्लीट होगा तो ये डाउनलोड वेरीफाई और डाउनलोड होगा, ठीक है, थोड़ा सा वेरीफाई तुरंत होगा एंड उसके बाद फिर से जो है यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा क्रिएट windows ten मीडिया। अब यहाँ पे जो है थोड़ा सा तुमको वेट करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पे भी टाइम काफ़ी लग जाएगा हंड्रेड परसेंट होने का, तुमको यहाँ पे रुकना पड़ेगा। उसको जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा गाइज तो देख सकते हो कि यहाँ पे जो है बूटेबल फोल्डर के अंदर जो है एक windows ten के नाम से जो है installation मीडिया डाउनलोड हो चुका है, देख सकते हो, जो कि four point four five G B का है।
बजरंग बली, मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ।
है ना। अब यहाँ पे हमारा काम खत्म हो गया। अब हमको क्या करना है कि हमारे पास installation मीडिया आ गया है। अब हमको जाना है रूफूस जो सॉफ्टवेयर हमने डाउनलोड किया था उस पर राइट क्लिक करो एंड रन एज एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दो। जैसे क्लिक करोगे तो अब ये बोल रहा है कि यहाँ पे इसको ऑनलाइन अपडेट करना है तो कर दो भैया, नेट कनेक्टेड होगा तो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा, बट हमने तो यहाँ पे अपडेटेड वर्जन किया है तो देखो यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे ओपन हो गया है। अब सिंपली से क्या करना है गाइज कि यहाँ पे बहुत सारा तुमको सेटिंग्स वगैरह दिख रहा है, ऑप्शन दिख रहा है, तुम कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, एक एक करके मैं तुमको समझाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तुमको दिख रहा है डिवाइस, जो भी तुम्हारा ब्लैंक पेन ड्राइव तुमने लगाया होगा एक्सटर्नल, वो यहाँ पे ऑटोमेटिक शो होने लग जाएगा। देखो मैंने नजरुद्दीन के नाम से लगाया था, वो यहाँ पे दिख रहा है। दूसरा जो है बूटेबल सिलेक्शन, ठीक है। अब इसमें कौन सा है, इसमें दो है, तो तुमको सेलेक्ट करना है डिस्क और I S O image, ठीक है। इसको सेलेक्ट कर लो। उसके बाद बगल में देखो सेलेक्ट का ऑप्शन है, जैसे सेलेक्ट पे क्लिक करोगे तो अभी जो हमने windows ten जो हमने डाउनलोड किया था, यानी कि installation मीडिया डाउनलोड किया था, उसको सेलेक्ट करना है। जैसे करोगे तो अब ये पूछ रहा है कि कहाँ पे रखा है वो फाइल को, तो हमने डेस्कटॉप पे बूटेबल के नाम पे रखा है। यहाँ पे आओ एंड इसको सेलेक्ट करो और उसके बाद जो है ओपन कर दो, ठीक है। अब देख सकते हो गाइस इसके नीचे में एक ऑप्शन है इमेज ऑप्शन, इसके अंदर में तुमको क्या करना है, स्टैंडर्ड windows installation पे तुमको रहने देना है, ठीक है। उस पर जस्ट इसके नीचे में जो है ऑप्शन आ रहा है पार्टीशन स्कीम। पार्टीशन स्कीम के अंदर तुमको दो चीज़ें मिलेगा, एम बी आर और जी पी टी। अब ये एम बी आर या जी पी टी जो है तुम्हारे सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है कि तुम्हारा सिस्टम कौन सा किसको सपोर्ट करता है। इसको कैसे चेक करते हैं वो हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसको सेट कर लेना अपने सिस्टम के हिसाब से, या ऑटोमेटिक तुम्हारे सिस्टम में जो भी रहता है उसको ये जो है रीड कर लेता है, ठीक है, और वही यहाँ पे दिखने लगता है। उसके बाद नीचे तुमको दिख रहा है वॉल्यूम लेवल का, तुम्हारा जो पेन ड्राइव है उस पर क्या नाम रखना है, तुमको जो भी नाम रखना है वो यहाँ पे तुम चेंज करके लिख सकते हो, ठीक है। मैं इसको ऐसे रहने देता हूँ। और उसके बाद जो है नीचे में स्टार्ट का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली से यहाँ पे स्टार्ट कर दो, ठीक है। जैसे ही करोगे तो अब देखो यहाँ पे एक पॉपअप आ गया है कस्टमाइज windows installation. अब यहाँ पे तीन ऑप्शन दिख रहा है, जिसमें से मैं फर्स्ट वाले को टिक कर देता हूँ, create a local account with user name, इस पर क्लिक कर दो एंड उसके बाद ओके कर दो। जैसे क्लिक करोगे तो लास्ट में फाइनल तुमको एक नोटिफ नोटिफिकेशन दे रहा है ये कि भैया तुम्हारे पेन ड्राइव के अंदर अगर कोई फाइल या कोई डेटा रखा हुआ है तो भैया उसको डिलीट कर दो, वरना हम खुद डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो मैंने तो कुछ भी नहीं रखा था और मैंने तुमको पहले भी बताया था कि अपना जो पेन ड्राइव है उसको ब्लैंक रखना, कुछ भी डेटा मत रखना, वरना ये उड़ा देगा उसको, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको ओके कर दिया है।
और ना देख सकते हो गाइस कि यहाँ पे जो है windows ten जो है वेट इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया, यानी बूटेबल बनने का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। तुम यहाँ पे एक ग्रीन बार देख रहे हो नीचे, ठीक है। अब धीरे धीरे यहाँ पे ये बढ़ इंस्टॉल होता जाएगा, ये बढ़ता जाएगा, तुमको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, यहाँ पे भी काफ़ी टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वेट करते हैं, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट कर देते हैं। अब देख सकते हो गाइस कि नीचे में जो बार था स्टेटस बार वो पूरा ग्रीन हो चुका है, यहाँ पे रेडी लिखा हुआ है एंड नीचे में जो है जहाँ पे कैंसिल लिखा था वहाँ पे क्लोज लिखा हुआ है। तो सिंपली से इसको क्लोज कर देते हैं एंड अब मेरा जो है डन हो गया है। मेरा जो नॉर्मल पेन ड्राइव था वो जो है एक बूटेबल पेन ड्राइव बन चुका है। तो अभी मैं जो है तुमको पेन ड्राइव पे चल के चेक करा देता हूँ कि मेरा जो पेन ड्राइव है वो बूटेबल बना है या फिर नहीं। तो देखो यहाँ पे जो है मैं अपने पेन ड्राइव पे आया हूँ, तो अभी नाम जो नजरुद्दीन था वो चेंज हो गया, जो नाम वहाँ पे था वो यहाँ पे दिखने लग गया है। एंड इसके अंदर देख सकते हो गाइस कि पूरा का पूरा फाइल जो है आ गया है और ये मेरा जो है windows ten का जो है सक्सेसफुल बूटेबल पेन ड्राइव बन चुका है। अब मैं जो है किसी का भी सिस्टम जो है फॉर्मेट मार के विंडोज़ को इंस्टॉल कर सकता हूं, चाहे अपना खुद का या फिर किसी और का। तो इसी प्रोसेस को फॉलो करके गाइस तुम भी जो है अपने लिए या फिर किसी और के लिए, अपने फैमिली मेम्बर के लिए, फिर रिलेटिव के लिए, दोस्तों के लिए, किसी के लिए भी जो है Windows ten, Windows eight, Windows seven, Windows eleven जो भी चाहो उसका बूटेबल पेन ड्राइव बना सकते हो। I hope कि तुमको ये वीडियो पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। और अगर इस वीडियो का रिगार्डिंग कोई भी डाउट है, सजेशन है, कोई सवाल है तो नीचे कमेंट कर देना। हंड्रेड परसेंट ट्राई करूंगा तुम्हारे कमेंट का रिप्लाई करने का। और अगर तुम्हारा कोई जेन्युइन सवाल हुआ तो तुम्हारे ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी लेकर आ जाऊंगा। और गाइस सिर्फ तुम्हारे लिए कंप्यूटर से रिलेटेड दो और वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, जो भी तुमको जानना है उस पर क्लिक करो एंड एंजॉय करो।